Hello and welcome back to Pooja Bhatia Classes. I hope आप लोग जो कुछ भी ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स में यहाँ या कहीं भी पढ़ते हैं आप उसे रिवाइज भी ज़रूर करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर हमारी वीडियो लेक्चर्स में Nationalism In India chapter 2 class 10th NCERT history इस चैप्टर को कर रहे थे डिस्कस। काफ़ी चीज़ें हम कवर कर चुके हैं ऑलरेडी और अभी जो रिसेंट में हमारा टॉपिक चल रहा था वो था non cooperation movement. Non cooperation movement क्या है, गांधी जी ने क्या स्टेजेस सजेस्ट किए थे, शहरों में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कैसे किया गया, how was non cooperation movement going on in the city regions and why it failed in the city areas, all these topics are already being discussed. तो ये डिस्कशन हो चुका है। If you people have not seen those videos, आप लोग Pooja Bhatia Classes के यूट्यूब चैनल पर जाकर फिर से उन्हें देख सकते हैं, because link and flow banana history में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, जो आज का टॉपिक है अगेन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से ही रिलेटेड है। शहरों में क्या हुआ था, शहरों में कैसे सारी चीजें कंप्लीट की गई थी इस मूवमेंट के अंदर, क्या फेलियर्स थे, लोगों ने क्या क्या स्टेप्स फॉलो किए, वो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आज जो हम बात कर रहे हैं that is non cooperation movement in country side, या फिर हम कह सकते हैं विलेजेस। बेसिकली शहरों के आउटस्कर्ट्स के जो एरियाज हैं those are the country side areas, जो कि गांव हो सकता है, जंगली इलाका हो सकता है, ओपन ग्रासलैंड, फार्मलैंड, ऐसे कोई एरियाज हो सकते हैं। ठीक है, तो जो हमारे non cooperation movement in villages ये जो टॉपिक है, इसके अंडर हमें total 3 different incident, 3 different stories पढ़नी है। जो गांव के लोग थे वो तो वैसे भी गांधी जी से बहुत ज्यादा प्रभावित थे। दे एक्चुअली थॉट कि गांधी जी जो ये मूवमेंट लेकर आए हैं इससे तो हमें इसी बार अभी के अभी फ्रीडम मिल जाने वाला है। तो ये वो क्यों सोचते थे? क्योंकि गांधी जी ने इंडिया में आते ही गांव के लोगों की बहुत ज्यादा मदद की थी। I hope you people remember about Champaran Satyagraha and you people remember about Kheda. तो यहाँ के जो पुअर पीजेंट्स एंड फार्मर्स थे, इन लोगों की गांधी जी ने बहुत हेल्प की थी सत्याग्रह की मदद से। तो इसी वजह से विलेज एंड कंट्री साइड में एक तो गांधी जी पे सबको भरोसा था और दूसरे उनके सत्याग्रह के मेथड पर सबको भरोसा था। तो यहाँ पर हमारे पास टोटल 3 इंसिडेंट्स हैं। पहला इंसिडेंट आप देख सकते हो, जो पहली स्टोरी हम पढ़ेंगे that is related to Awadh, जिसे पहले औध प्रोनाउंसिएशन में लोकली औध भी बोला जाता है, और ये यूपी उत्तर प्रदेश के अंदर सिचुएटेड है। यहाँ हम स्टोरी पढ़ने वाले हैं और आज का बिगिनिंग टॉपिक यही रहेगा।
दूसरा जो इंसिडेंट हुआ था वो है गुद्दम हिल्स का। गुद्दम हिल्स आंध्र प्रदेश में सिचुएटेड है। यहाँ ये जो एरिया है this is not a village region, this is a forested area, ठीक है। और ये ऑब्वियसली हिली रीजन है तो फॉरेस्टेड एरिया है, तो यहाँ पर गाँव के लोग नहीं बल्कि ट्राइबल पीपल थे। तो ट्राइबल पीपल ने भी देखिए पार्टिसिपेशन किया है और उन्होंने क्या किया, कैसे किया, कैसे चीजें आगे बढ़ी, वो हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं ये। लास्ट जो इंसिडेंट हम पढ़ेंगे that is related to Assam plantation. Plantation के बारे में I hope you people remember, कोई भी एक बड़े से इलाके में जब एक साइंटिफिक मेथड से एक ही क्रॉप को उगाया जाता है, दैट इज प्लांटेशन। असम में किस चीज की प्लांटेशन थी? अगर आप लोग जानते हैं तो आप कमेंट सेक्शन पे जरूर इसे लिख सकते हैं। बेसिक नॉलेज आपके इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, बट जनरल कॉन्सेप्ट तो जरूर है। तो असम में किस चीज की प्लांटेशन है या थी वो आपको बताना है। एंड डेफिनेटली वो प्लांटेशन भी इंडिया ने सजेस्ट नहीं की थी, इंडिया ने नहीं खोली थी, इंडियन पीपल ने उसे शुरू नहीं किया था। It was introduced by the British people. तो इंडियन लोगों को प्रॉब्लम होती थी क्योंकि काम सब इंडियंस करते थे और हमारे साथ ही जस्टिस नहीं हो रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम था ये इसी वजह से, इसी थॉट प्रोसेस की वजह से कि ब्रिटिश हमसे हमारे राइट्स छीनते हैं, हमसे हमारी जमीनें छीनते हैं, यही सब थॉट प्रोसेस इंडियंस को यूनाइट कर गया। यही थॉट प्रोसेस की वजह से एक ही बार में इन्फ्लुएंशियल लीडर्स की बात सुनकर लोग प्रोटेस्ट और ब्रिटिश के खिलाफ आवाज उठाने में बिल्कुल भी हिचकिचाए नहीं। चलिए बिना देरी किए हम अवध या औध की कहानी शुरू करते हैं। ओके, इससे पहले हम लोग डिटेल्स पे जाएँ, पॉइंट्स को वर्ड टू वर्ड पढ़ें, हमें पहले स्टोरी के माध्यम से, स्टोरी के मीडियम से समझना है कि what was the incident that happened in Awadh और अवध इन यूपी। तो एक गाँव का इलाका है, यहाँ पर बहुत सारे इंडियन फार्मर्स हैं और सभी फार्मर्स रिच नहीं हैं, ठीक है। There are medium, small and very poor farmers living in this region. अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद ब्रिटिश जब इंडिया आते हैं तो जाहिर सी बात है आपको याद होगा, you people have read it earlier as well, that British people for effective administration system introduce the system like zamindari और महलवारी और रैयतवारी। अब जमींदारी, महलवारी, रैयतवारी, इन सिस्टम्स के अंडर आप जानते हैं कि कुछ लोगों को ब्रिटिश के अंडर अपॉइंट किया जाता था जिनका एक तरीके से काम था रेंट टैक्स कलेक्ट करना। अब वो रेंट कैसे कलेक्ट करते हैं, मारकर पीट कर आराम से जैसे तैसे, वो उनकी हेडेक है। अब बात पैसे की है, तो जो जमींदार भी होते थे वो भले इंडियंस क्यों ना हो, क्योंकि वो ब्रिटिश से जुड़े हुए थे और पैसे से रिलेटेड काम कर रहे थे, तो एक टाइम के बाद वो भी काफी क्रूअल एंड रूड होने लगे।
अब हुआ क्या कि यहाँ पर अवध में जो फार्मर्स थे उन लोगों को प्रॉब्लम होती थी टैक्स भरने में, अपने लैंड का रेंट भरने में, क्योंकि जो जमींदार थे वहाँ के, जो लैंडलॉर्ड्स थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा प्राइस हाइक किया हुआ था। वो क्या करते थे, कुछ परसेंट तो ब्रिटिश को देना है, दैट वाज फाइनल, बट अपनी जेब भी भरते थे साथ में, करप्शन, और वो बिल्कुल भी फार्मर्स को सपोर्ट ही नहीं करते थे। देखो लैंडलॉर्ड का काम सिर्फ रेंट कलेक्ट करना थोड़ी है, वहाँ का ध्यान भी तो रखें। बट प्रॉब्लम क्या थी, ब्रिटिश ने कभी फोकस नहीं किया, उन्होंने सिर्फ पैसों पर ध्यान दिया, उन्होंने डेवलपमेंट पे कभी फोकस नहीं किया। ये प्रॉब्लम लोगों को अवध में अब लड़ने लगी थी। जो लोग ब्रिटिश के लिए काम करते थे, पैसे कलेक्ट करते थे, मारते थे, पीटते थे इन फार्मर्स को पैसे देने के लिए, इनसे बेगार करवाते थे। बेगार क्या होता है? बेसिकली मुफ्त में काम कराना, जिसमें आपको कोई स्टार्ट टाइम एंड टाइम कुछ टाइम भी मेंशन नहीं है, कुछ भी काम करवा रहे हैं, फ्री में करवा रहे हैं, पथेटिक हालत में आपको रखा हुआ है, दिस इज बेगार सिस्टम। तो ये सब कुछ यहाँ इस गाँव में हो रहा था और इस गाँव के फार्मर्स हो गए थे बहुत ही ज्यादा परेशान। फिर इन्होंने सुना गांधी जी के बारे में, गांधी जी के बारे में सुना, उनके सत्याग्रह के बारे में सुना, सत्याग्रह के बारे में सुना, और फिर सुना नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के बारे में। हिम्मत आ गई इन लोगों में, इन्होंने सोचा ठीक है हम भी सपोर्ट करेंगे। लेकिन आप ये जरूर देखिएगा कि यहाँ जो गाँव के लोग थे ना, इनका मोटिव बड़ा सा नहीं था। जैसे गांधी जी का मोटिव था ना पूरे इंडिया की अच्छाई, इन गाँव के लोग हैं, इन लोगों का मोटिव प्यारा सा छोटा सा था कि भाई जो ब्रिटिश है ना वो सच्ची में बहुत बुरे हैं, वो हमारे साथ देखो क्या करते हैं, हमसे ज़्यादा टैक्स लेते हैं, हमसे ज़्यादा रेंट लेते हैं, हमारी क्रॉप फेल हो जाए तो हमें सपोर्ट भी नहीं करते और हमें मारते भी हैं, पीटते हैं, ऑप्रेस करते हैं, साथ में हमारे बच्चों से या हमारे घर के बाकी लोगों से वो बेगार भी करवाते हैं थ्रू देयर लैंडलॉर्ड्स। तो अब इसी चीज के अगेंस्ट वो गांधी जी के साथ जुड़ गए। अवध के अंदर एक और लीडर भी आए जिनका नाम था बाबा रामचंद्र। बाबा रामचंद्र खुद बेचारे बेगार का शिकार थे। He was an indentured labour, जिनसे, जिनका कोई मतलब दिन नहीं रात नहीं, कोई भी काम करवा रहे हैं और पैसे भी फिक्स नहीं, बहुत ही पथेटिक हालत में जी रहे हैं। बाबा रामचंद्र को उनके अर्ली डेज में ही ब्रिटिश फीजी आइलैंड पर ले गए थे। ब्रिटिश ने सिर्फ इंडिया पे कब्जा थोड़ी किया हुआ था, they have captured a lot many areas here and there, and वो लोग लोगों को शिफ्ट एंड ट्रांसफर करते रहते थे ताकि कोई बगावत ना कर सके, लोगों को शिफ्ट ट्रांसफर करते रहते थे वो। तो बाबा रामचंद्र को उन लोगों ने फीजी नाम के एक छोटे से आइलैंड है, पैसिफिक के अंदर छोटा आइलैंड है, वहाँ रखा था, जहाँ पे बाबा रामचंद्र वहाँ की प्लांटेशन फील्ड्स में काम करते थे।
लेकिन बाबा रामचंद्र वहाँ से कुछ टाइम पहले वापस लौट आए, मे बी ब्रिटिश उन्हें ले आए, जो भी उनकी स्टोरी है। तो वो जब इंडिया आए, उन्हें पता चला कि इंडिया में पॉलिटिकल पार्टीज बहुत हाई लेवल पर काम कर रही हैं for the benefit of India. Gandhi ji आ गए हैं, सत्याग्रह, नॉन वायलेंस, ये सब कुछ आ गया है। उन्हें नॉन वायलेंस वगैरह बहुत अच्छा लगा। बाबा रामचंद्र पर्सनली राम भगवान के भक्त थे, तो उन्हें नॉन वायलेंस, सत्याग्रह, ये आइडिया एकदम टच कर गया। वो उस टाइम जब ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा था, वो अवध में ही रह रहे थे, अवध में ही सिचुएटेड थे। तो उन्होंने क्या किया, वो उन्होंने सारा जिम्मा अवध का अपने सर पे ले लिया कि यहाँ के लोगों को मैं सिखाऊँगा कि non cooperation, non cooperation movement में क्या करना है, नॉन वायलेंस कैसे प्रैक्टिस करते हैं। बेसिकली वो मूवमेंट के क्या बन गए, लीडर। तो बाबा रामचंद्र जो खुद इंडेंचर्ड लेबर थे, एक टाइम पर फीजी से होकर आए हुए हैं, वो अवध की मूवमेंट के लीडर बन गए। अब अवध का मूवमेंट धीरे-धीरे फेमस होने लगा। इतना फेमस हो गया कि जवाहरलाल नेहरू जी ने खुद पर्सनली इस एरिया में विजिटेशन किया। वो जब यहाँ पर आए, वो उन्होंने विजिट किया इस एरिया को, तो यहाँ पर लोग जवाहरलाल नेहरू जी को देखकर रो पड़े कि हमारी ये तकलीफें हैं, वो तकलीफें हैं। जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला रुक जाओ, ऐसे एकदम से मत आओ, एक काम करते हैं, फार्मर की मीटिंग रखते हैं। जैसे कांग्रेस मीटिंग करती है ना और सब डिस्कस करती है, ऐसे फार्मर की मीटिंग रखते हैं। तो उस मीटिंग का नाम रखा गया Awadh Kisan Sabha. It was an open meeting, everybody can come and they can present their problems. Usually वहाँ फार्मर, फार्मिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स थी, लोग आए, उन्होंने वो डिस्कस किया एंड उनकी बातें सुनकर जवाहरलाल नेहरू जी इतने टच हो गए कि उनको रियलाइज हुआ कि हम और इंडिया के कई लोग आज भी ब्रिटिश को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप हमें अपने साथ क्या करने दीजिए, इलेक्शन लड़ने दीजिए, ये करने दीजिए, वो करने दीजिए। जवाहरलाल नेहरू को गुस्सा आने लगा कि ब्रिटिश हमारे लिए कर क्या रहे हैं और हम इनसे क्यों रिक्वेस्ट करें कि हमें हमारे देश में थोड़ी सी पोजीशन दे दीजिए। नहीं, इसके बाद जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया, वो और ज्यादा भ्रमण पर, ब्यौरे पर निकल गए कि मैं और ज्यादा देखना चाहता हूं कि इंडिया के बाकी एरियाज का क्या हाल है। ठीक है, तो औध किसान सभा हुई और लोगों ने सब गांधी जी वाला सिस्टम फॉलो किया, ब्रिटिश का सामान बॉयकॉट कर दिया, ब्रिटिश के लिए काम करना बंद कर दिया। यहाँ तक कि यहाँ पर एक स्पेशल टाइप का आंदोलन हुआ जिसका नाम था नाई धोबी बंद। नाई जो बाल काटता है, धोबी जो कपड़े धोता है। बेसिकली ब्रिटिश जितने भी यहाँ रहते थे या वो लोग जो ब्रिटिश के लिए काम करते थे, उन लोगों के बाल काटना और कपड़े धोना यहाँ के नाई और धोबियों ने बंद कर दिया, हम नहीं करेंगे आपका काम।
तो ये एक स्पेशल टाइप का रेवोल्यूशन था, इसीलिए ये इतना फेमस है और आपकी बुक्स में दिया हुआ है। देखो, हम्म, तो देखो, देखो नाई और धोबी ने अपना ब्रेन चलाया कि ये हमारा एक स्पेशल आइटम बीच में ऐड कर दो, नाई धोबी बंद। तो गांधी जी वाली सारी सिस्टम भी फॉलो हुए, प्रोटेस्ट पर भी बैठ गए, सच की लड़ाई लड़ी। बट हुआ क्या ना कि यहाँ के लोगों को, मैंने बताया जैसे कि गाँव के लोगों को उम्मीद थी कि हमें तो आजादी मिल ही जाएगी। इतने महीने गुजर गए, आजादी नहीं मिली। इतने महीने गुजर गए, लैंडलॉर्ड ने पैसे रेंट टैक्स कम नहीं किया अभी तक। तो यहाँ के लोगों को लगा यार ये तो फिर मजाक हो रहा है, इसका मतलब हमने इतना कुछ किया, हम अनशन पे बैठे हैं, हम कब तक बैठे रहे। फिर इन लोगों को आने लगा गुस्सा, क्योंकि नॉन वायलेंस पहली बार प्रैक्टिस कर रहे थे, गुस्से में इन्होंने शुरू कर दी मारपीट, मारपीट शुरू कर दी तो ब्रिटिश ने भी मारपीट शुरू कर दी। अल्टीमेटली यहाँ का आंदोलन फेल हो गया। तो ये थी पूरी story non cooperation movement in Awadh की। यहाँ से हम लोग अब थोड़े थोड़े पॉइंट्स सीधा सीधा पढ़ते जाएँगे। बहुत ही सिंपल स्टोरी थी और वही स्टोरीज, इसी पूरी स्टोरी को पॉइंट वाइज फॉर्म में आपके आगे, अ, प्रेजेंट किया गया है। First point says after the introduction of the administration systems by British like zamindari, farmers, specially the poor ones, have faced a lot of problems. उन्हें बहुत तकलीफें आई हैं क्योंकि पैसे कमाने के चक्कर में ब्रिटिश तो लालची थे ही, जो लोग ब्रिटिश के लिए काम करते थे वो भी लालची हो गए थे, तो वो जो बेचारे गरीब इंडियंस थे उन पर डबल मार पड़ रही थी। Next, landlords appointed by British charged high rents, बहुत ज्यादा पैसे और टैक्स लेते थे, लोगों से बेगार करवाते थे और जो उनको पैसे नहीं देता था, जो उनकी बात नहीं मानता था, उनको मारते थे, उन्हें पनिश करते थे, ऑप्रेस करते थे। तो स्टोरी हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं, आगे बस हम अब पॉइंट्स ही पढ़ रहे हैं। I hope अब ये सिस्टम आपके लिए काफी इजी हो गया होगा टू अंडरस्टैंड। बाबा रामचंद्र जो कि इंडेंचर्ड लेबरर थे फीजी के अंदर, ठीक है, ये आ सकता है वन मार्क्स के लिए, इसे प्लीज आप अंडरलाइन कर लीजिएगा if you people are making any notes. Became the leader of this Awadh movement, वो यहाँ के लीडर बन गए और उन्हें गांधी जी के आइडियाज बहुत अच्छे लगे, he was like really impressed. People followed the path shown by Gandhiji to protest against British and the landlords. And people here performed Nai Dhobi Bandh, जिसके अंदर barbers and washermen stopped working for British and even for the people associated with British, यानी कि उन लोगों के लिए भी काम नहीं कर रहे थे जो ब्रिटिश के लिए काम करने को अभी तक रेडी थे। दे, क्योंकि गांधी जी ने कहा था ना, we need to stop cooperating with them, stop working for them, इसीलिए उन्होंने ये नाई धोबी बंद किया था।
June 1920 Jawaharlal Nehru visited the movement site. तो वो आए, द मूवमेंट फेमस हो रहा था, एंड वहाँ पर ये देखकर कि वहाँ की जो पंचायत है और वहाँ पे जो फार्मर्स हैं they are facing certain issues, एक ओपन मीटिंग, पंचायत जैसी एक मीटिंग रखी गई जिसका नाम रखा गया औध किसान सभा, जो कि अक्टूबर तक कंप्लीट हुई थी, उसका जो पूरा प्रोसेस था। इनफैक्ट ये इतना बड़ा हिट हुआ कि ऐसी सिमिलर ब्रांचेस दूसरे गाँव के इलाकों में भी खुल गई और एक महीने के अंदर अंदर टोटल 300 ब्रांचेस वर ऑपरेशनल। धीरे धीरे लेकिन लोगों को रिजल्ट नहीं दिख रहे थे, उनको तो लगा था कुछ हो जाएगा, लैंडलॉर्ड उनकी बात मान लेंगे, मे बी ब्रिटिश उनकी बात मान लेंगे, बट ऐसा हुआ नहीं। देखो ये जो मूवमेंट्स हैं इनमें टाइम तो लगता है, बट उस टाइम यार ये फर्स्ट टाइम ये लोग ऐसे कोई मूवमेंट कर रहे थे, so they were getting really impatient, बहुत ज़्यादा, अ, उनको अंदर से, अ, क्या कहते हैं, हॉल पड़ रहे थे कि यार जल्दी रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है। So when people saw no immediate result they got impatient and they started to attack the houses of talukdar. Talukdar कौन है? वो इंडियन लोग जिनको जमींदार या लैंडलॉर्ड बना रखा है, ठीक है। तो उनके घरों पे हमला किया, चोरियाँ करी उनके घर पे, बाजारों में लूट मचाई, बड़े-बड़े जो मर्चेंट्स थे, बिजनेसमैन थे, उनकी दुकानें लूट ली पूरी, और जहाँ से भी उनको अनाज मिला, अनाज फार्मर ने मार्केट में नहीं बेचा बल्कि अपने पास रख लिया और अपने ही लोगों में फ्री में डिस्ट्रीब्यूट किया। तो बाहर उन्होंने जाने नहीं दिया अनाज, मतलब मर्चेंट्स का या लैंडलॉर्ड्स का उन्होंने कोई भला नहीं होने दिया, उनकी बिल्कुल इनकम उन्होंने जीरो कर दी। तो ये थे सभी पॉइंट्स अवध से रिलेटेड। आई होप आप लोगों ने ये सेशन भी एंजॉय किया होगा और यहाँ से कुछ सीखा भी होगा अच्छे से। ये, अ, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कभी-कभार 5 मार्क में डायरेक्टली ही आ जाता है पूरा का पूरा, नहीं तो बीच-बीच में से पूछ सकते हैं। जैसे कि अभी हमने यहाँ पे समझा क्या था कि अवध के अंदर अगर हम बात करें तो प्रॉब्लम क्या थी। प्रॉब्लम ये थी कि जो ताल्लुकदार थे, जो जमींदार थे वहाँ के, they were doing three things. Which three things they were doing? They were oppressing. Oppressing यानी कि लोगों को दबा रहे थे, मार पीट रहे थे उनको, दे वर बीइंग रूड। बहुत हाई टैक्स एंड बहुत high rents. And the last one was forcing people to do begar. So this was the main reason, the main three reasons why the people of Awadh actually got into this movement. वो क्यों इतने अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे थे। इसके अलावा लीडर कौन बना यहाँ पर? लीडर बने बाबा रामचंद्र और बाबा रामचंद्र और साथ में नेहरू जी ने मिलकर औध किसान सभा खोली और ये सभा एक महीने में 300 ब्रांच में मल्टीप्लाई भी हो गई। इसके अलावा जब एंड में लोग इंपेशेंट हुए तो उन लोगों ने ताल्लुकदार के घर लूटे, बाजार लूटे, मर्चेंट्स को बर्बाद कर दिया और ग्रेन की होर्डिंग यानी कि अनाज को छुपा लिया अपने पास ताकि वो और किसी को ना मिल पाए। तो ये सारी जो सिचुएशंस हैं ये एनसीएम इन अवध के अंदर की हैं। आपको सिंगुलर एक ये छोटा सा क्वेश्चन आ सकता है थ्री मार्क्स के लिए कि ताल्लुकदार के साथ उनकी मेन प्रॉब्लम क्या थी फार्मर की, तो ये तीन मेन प्रॉब्लम्स थी। इसके अलावा आपको वन मार्कर में आ सकता है औध किसान सभा का नाम आ सकता है, लीडर कौन थे, बाबा रामचंद्र एंड जवाहरलाल नेहरू। मूवमेंट के लीडर कौन थे, बाबा रामचंद्र। बाबा रामचंद्र कहाँ से आए थे, फीजी के इंडेंचर्ड लेबर थे। इसके अलावा एक फाइव मार्कर डायरेक्ट क्वेश्चन है कि write a full note for non cooperation movement in Awadh, जिसमें आपको सारे ही पॉइंट्स प्रेजेंट करने होंगे, ठीक है। एंड नाई धोबी बंद, ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है इस मूवमेंट का। तो यहाँ पर हमारा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट विलेजेस वाले टॉपिक में अवध, हमने तीन विलेजेस, तीन कंट्री साइड एरियाज पढ़ने थे, तो Awadh is already over. Now we are still left with two, but अभी हम एक साथ करेंगे तो the video will get too long, so I know थोड़ा सा चिल करके हम लोग आराम आराम से ही आगे बढ़ेंगे। तो तब तक आप लोग इसे रिवाइज कीजिएगा and I will see you in my next video lecture. Thank you.